पन्ना में गुरुवार तड़के सुबह वन विभाग पन्ना टाइगर रिजर्व राजस्व और पुलिस टीम के द्वारा संयुक्त रूप से अवैध सागौन तस्करों पर छापेमार कार्रवाई की गई है, जिस वजह से सागौन तस्करों में हड़कंप मच गया है। बता दें कि पन्ना जिले के पन्ना टाइगर रिजर्व, उत्तर वन मंडल और दक्षिण वन मंडल अंतर्गत लगातार अवैध लकड़ी तस्करों के द्वारा बेशकीमती सागौन की लकड़ियाँ काटकर जंगलों का सफाया किया जा रहा था। कुछ दिन पूर्व ही अवैध सागौन तस्करों के द्वारा वन विभाग के तीन कर्मचारियों पर भी जानलेवा हमला किया गया था। गुरुवार को संयुक्त रूप से टीम के द्वारा सागौन तस्करों के घरों और दुकानों में जाकर छापामार कार्रवाई की गई, जिसमें कई ट्रक सागौन की लकड़ियाँ और जंगली जानवरों की हड्डियाँ भी जब्त की गई है। इसके साथ ही लकड़ी काटने वाली तीन मशीनें भी टीम के द्वारा जब्त की गई है। बताया जा रहा है कि नफीस खान, आदाब, आशीष लाल मुकुंद कोरी, शहीद मोहम्मद और सफीक खान के घरों व दुकानों पर टीम के द्वारा ये कार्रवाई की गई है। पांचों जगह से टीम के द्वारा कुल तीन लकड़ी काटने वाली मशीन, एक अल्टो कार में जंगली जानवरों की हड्डियाँ और कई ट्रक लकड़ियाँ जब्त की गई है। डीएफओ का कहना है कि कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी।
अभी पाँच लोगों पे कार्रवाई हुई है। एक नफीस है जिसका लाइसेंस था, आदाब शादाब जिसका कोई लाइसेंस नहीं था, शहीद मोहम्मद कोई लाइसेंस नहीं है। उसके अलावा आशीष बालमुकुंद कोरी, इनका आरा मशीन का लाइसेंस था, पर उसके अलावा एक और आरा मशीन उनके पास में थी और एक शफीक, ये पाँच लोगों पे आज कार्रवाई हुई है। काफ़ी मात्रा में लकड़ी इनके यहाँ से बरामद हुई है। करीबन हमारे को तीन मशीनें मिली हैं। उसके अलावा एक अल्टो गाड़ी थी जिसमें हड्डियाँ पड़ी हुई थी आदाब शादाब के यहाँ पे, उन हड्डियों की भी अभी हम जांच करवा रहे हैं। तो इस तरह की कार्रवाई पूरे पुलिस प्रशासन, तहसीलदार वहाँ मौजूद थे, पुलिस के पूरे एसआई मैडम और अठारह लोग उनके मौजूद थे और करीबन सौ लोग हमारे स्टाफ के थे, हमारे सारे रेंजर साहब थे, दोनों एसडीओ साहब थे। इन सब लोगों ने मिलकर आज कार्रवाई की है। अनुमान पहले से था कि जो लोग भी जंगल में घुस के अवैध कटाई कर रहे हैं वो अवैध शिकार भी कर रहे हैं, क्योंकि जो जंगल में घुस रहा है वो काट रहा है, उसको जानवर मिल रहा है तो उसको खाने का प्रयास भी कर रहा है। उन सब की जांच अभी चल रही है, क्योंकि अभी अभी हमें हम अभी फॉरेंसिक को भेजेंगे, उनको पता लगाएंगे कौन सा जानवर था, उसके हिसाब से उन पर वाइल्ड लाइफ एक्ट लग के कार्रवाई होगी। अभी हमारा प्लान ये है कि अभी हमने इन पांच लोगों पे रेड मारी है, धीरे धीरे हमको धाम मोहल्ला और आगरा मोहल्ला पूरे को कवर करना है। हमारे पास प्रशासन का, पुलिस का पूरा सहयोग है। सभी लोग की ये मंशा है कि ये कार्रवाइयाँ होती रहनी चाहिए, जिससे कि जो अवैध कटाई, अवैध शिकार, ये सारी चीज़ें पन्ना बफर में, टाइगर रिजर्व के बफर में और नॉर्थ पन्ना में जो हो रहे हैं उन पे एक अंकुश लग सके।